जय Hind students, welcome back again. This is Divyanshu Pandey. आज के सेशन में हम एक्सरसाइज Nomadic Elephant के बारे में डिस्कशन करेंगे। शुरुआत करते हैं आज के इस क्लास की। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि हमारी मिलिट्री हर साल डोमेस्टिक, बायलैटरल और मल्टीलेटरल एक्सरसाइज में शामिल हुआ करती है और इस बार भारतीय थल सेना Mongolia के Ulaanbaatar में जाकर 17 जुलाई की इस Nomadic Elephant एक्सरसाइज में पार्टिसिपेट कर रही है। यानी कि Indian Army और मंगोलियन आर्मी के बीच में एक्सरसाइज Nomadic Elephant आपका कंडक्ट किया जाता है और इस बार इस एक्सरसाइज का फिफ्टींथ एडिशन कंडक्ट हो रहा है, जिसमें भारतीय थल सेना की तरफ से टोटल 43 आर्मी पर्सनल जो है Mongolia के लिए रवाना हुए हैं। और यहाँ पर हमारे इंडियन एयरफोर्स का एयरक्राफ्ट भी आप देख पा रहे हो। इस सी सेवनटीन ग्लोब मास्टर एयरक्राफ्ट से वो Mongolia पर पहुंचे हुए हैं। इस एक्सरसाइज को Mongolia के Ulaanbaatar में 17 जुलाई से लेकर 31 जुलाई तक आपका शेड्यूल किया गया है, यानी कि लगभग 15 दिन आपकी एक्सरसाइज चलेगी, जहां पर एक्सरसाइज के सभी डोमेन में इस एक्सरसाइज को जो है सही तरीके से कंडक्ट किया जाएगा। इसका जो पिछला एडिशन था, यानी कि इस एक्सरसाइज का जो फोर्टीन्थ एडिशन था, उसको अक्टूबर 2019 में हिमाचल प्रदेश के Bakloh special forces training school में कंडक्ट किया गया था और उस समय इस एक्सरसाइज से रिलेटेड क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा भी गया था। तो एक्सरसाइज से संबंधित क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं कि कब कौन सी एक्सरसाइज हो रही है, कहां पर हो रही है, उसका कौन सा एडिशन है, आर्मी की हमारी कौन सी रेजिमेंट पार्टिसिपेट कर रही है, इस टाइप के क्वेश्चंस आपके बना करते हैं। तो इस बार Indian Army की तरफ से हमारी Jammu and Kashmir light infantry, जिसको हम जे के लाई कहते हैं, वो पार्टिसिपेट कर रही है। उनके 43 आर्म पर्सनल उसमें पहुंचे हुए हैं और भारतीय वायुसेना का हमारा एक एयरक्राफ्ट सी सेवनटीन भी वहां पर इन लोगों को आपका लेने, छोड़ने गया हुआ है। अगर हम इस एक्सरसाइज का मेन एम देखें तो सबसे इंपॉर्टेंट मेन एम यही है कि इस एक्सरसाइज के जरिए हम एक पॉजिटिव मिलिट्री ड्रिल्स कैसे कर सकें, अपने प्रैक्टिसेस को एक्सचेंज कर पाएं, दोनों देशों के जो जवान हैं उनके मन में जो है इंटरऑपरेबिलिटी, बोनोहेमी, कैमराडेरी और फ्रेंडशिप की भावना कैसे डेवलप कर सकें। साथ ही साथ यूनाइटेड नेशंस का जो मैंडेट काउंटर टेररिज्म को प्राप्त है, उस ऑपरेशन को भी करना इस एक्सरसाइज में आपका कहा गया है। तो Indian Army जो भी एक्सरसाइज करती है वो यूनाइटेड नेशन के मैंडेट मिशन को लेकर किया करती है। इस बार वो काउंटर टेररिज्म की थीम पर ही अपनी एक्सरसाइज को कंडक्ट करेंगे 17 जुलाई से लेकर 31 जुलाई तक। सिग्निफिकेंस देखें तो इस बार जो है एफ टी ई यानी कि field training level platoon level की जो एक्सरसाइज इसमें की जाएगी, जिसमें वेरियस एक्टिविटीज दोनों देशों के जवानों के स्किल्स और कैपेबिलिटीज को बूस्ट अप करने के लिए कंडक्ट की, की जाएंगे। इन एक्टिविटीज में क्या-क्या शामिल है तो पहला Training, reflex firing, room intervention, small team tactics, rock craft training ये शामिल रहेंगे। और साथ ही साथ अपने ऑपरेशनल एक्सपीरियंस को कैसे हम शेयर करते हैं इस पर भी बात बताई जाएगी। इंडियन आर्म फोर्सेस कैसे अलग-अलग टेरेन में दुश्मनों का सामना कैसे करती है, उनके अच्छे एक्सपीरियंस क्या हैं और Mongolia से भी उनके एक्सपीरियंस हम लेंगे, जिससे कि अपने ट्रेनिंग प्रोसीजर में हम उसको आपका इन्वॉल्व करके अपने जवानों को और भी आगे बढ़ा सकें। India और Mongolia दोनों अपने रीजनल सिक्योरिटी और कोऑपरेशन के एक मैंडेट को शेयर किया करते हैं। Mongolia की आप लोकेशन देखो तो ये चाइना के नॉर्थ में है और रशिया के साउथ में है, और Mongolia एक लैंड लॉक्ड कंट्री है और इनके रिलेशन पिछले काफ़ी सालों से काफ़ी अच्छे हैं। 2015 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी Mongolia की यात्रा पर गए हुए थे और इस प्रकार से पहले भारतीय प्रधानमंत्री बने जिनका विजिट Mongolia को हुआ। इन्होंने अभी हाल ही में मल्टीनेशनल एक्सरसाइज, एक्सरसाइज खान क्वेस्ट में भी पार्टिसिपेट किया था भारतीय सेना ने, जहां पर हमारी Indian Army के साथ 20 कंट्रीज की अदर जो आर्मीज थी उन्होंने भी इस एक्सरसाइज में पार्टिसिपेट किया और ये एक्सरसाइज Mongolia के Ulaanbaatar में ही कंडक्ट की गई थी। डिफेंस एक्सरसाइज चाहे आपका Nomadic Elephant हो या एक्सरसाइज खान क्वेस्ट हो, दोनों आपकी काफ़ी अच्छी हैं और इन दोनों में भारतीय थल सेना और मंगोलियन आर्मी का सहयोग हमेशा देखा जाता रहा है। तो इस प्रकार से इन दोनों एक्सरसाइज को आपको पता हो, चाहे आपकी ये Nomadic Elephant एक्सरसाइज हो या फिर आपका खान क्वेस्ट एक्सरसाइज हो, ये एक्सरसाइज आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसलिए इसका आप प्रॉपर नोट बनाते चलें। इस क्लास को फॉलो करिए, लाइक शेयर भी करते जाइए और अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। साथ ही साथ SSBCrackExams के इन सभी कोर्सेस को आप ले सकते हैं अपनी पढ़ाई को बेहतर करने के लिए। वॉरियर 10 कोड का यूज़ कर लें, जिससे कि आपको 10% का फ्लैट डिस्काउंट हमारे सभी कोर्सेज में मिलता जाएगा और आप घर बैठे अफोर्डेबल प्राइस में एक क्वालिटी एजुकेशन ले पाएंगे। जय हिंद।
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और SSB Interview, NDA, CDS, AFCAT जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSBCrackExams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।